Hello friends, education effect channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास अपडेट को लेकर। तो आज जो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो है आपका जे I T पाँच सौ छप्पन आठ सौ सत्रह, जो कि आपको पता है कि उसकी हियरिंग थी हाल ही में एक ग्यारह दो हज़ार बाईस को। तो उसमें एक तारीख की हियरिंग में कुछ खास नहीं हुआ है और आपने न्यूज़ में भी सुना होगा और हमारे माध्यम से भी आपको ये अपडेट दे दी गई थी कि कहा यह जा रहा है कि सरकार द्वारा और इसमें टाइम मांगा गया है। और तब तक जो है ये ऑफिस ऑर्डर की जो copy है वो नहीं आई थी सामने, ये पिछले कल ही वेबसाइट पे अपलोड हुई है। तो इसमें क्या कुछ लिखा है इस पर बात करेंगे, लेकिन पहले आप देख सकते हैं इसमें जो टोटल केस है इंक्लूड किए गए हैं जो सभी केसेस, यहाँ पे अगर आप देखेंगे डिटेल में तो चार केसेस इसमें कनेक्टेड है और सभी की अब ये इकट्ठी हियरिंग होनी है। पिछली हियरिंग में माना ये जा रहा था कि इसमें फाइनल जो हियरिंग है ये उसकी होने के चांसेस है और हो भी सकती थी, क्योंकि ये मैटर जो है वो ऑलमोस्ट क्लियर ही है, क्योंकि डिसीजन अब गवर्नमेंट क्या इसमें डिसीजन करेगी, अगर करना होता तो वो पहले ही कर लेती। ये डिसीजन होना है अब ऐसी की ओर से क्या डिसीजन होता है, क्योंकि कहा यह भी जा रहा था कि गवर्नमेंट की ओर से जो है रिप्लाई दायर कर दिया गया है, फिर ये बात में कहते हैं कि और समय दे दिया जाए, तो ये गवर्नमेंट का ही पूरा इसमें मामला है, ढील है जिसके कारण ये जो केस है ये लटका पड़ा है। और ऑर्डर की बात करें तो ऑफिस ऑर्डर की जो ये copy है इसमें पहले तो ये आपकी जो डिटेल है केस के रिगार्डिंग वही रहती है। लास्ट में अगर ऑर्डर पे हम जाए तो कुछ भी इसमें खास बात नहीं लिखी गई है, दो लाइनें लिखी गई है यहाँ पे आप देखते हैं, बल्कि एक लाइन लिखी गई है counter counter affidavit if any be filed within three weeks, बस यही लिखा है। तो अगर कोई काउंटर एफिडेविट है, if any लिखा है साथ में, अगर हो तो उसको तीन वीक्स के अंदर में दायर करना है, ये बात इसमें कही गई है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं कही गई है। तो इससे ये बात सीधी सीधी पता चलती है कि इसमें कुछ खास तो होने वाला है नहीं है, जो होना है वो हो चुका है और वो ऐसे भी हो जाएगा। इसमें जो ढील है वो फालतू की ही हो रही है। आप देखते हैं इसमें सरकार क्या वो लेती हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि इलेक्शन का दौर है अब और कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ है। और जो नेक्स्ट हियरिंग है वो भी आपकी उनतीस तारीख को रखी गई है, यानी कि तब तक तो नई सरकार भी नहीं आएगी और ना ही पुराना कुछ होगा। तो इससे ये लग रहा है यहाँ पे कि जो उनतीस तारीख को भी इसमें कुछ खास होने वाला नहीं है, नेक्स्ट हियरिंग हो सकती है और उसके बाद जो नई सरकार आएगी, नई सरकार क्या कुछ करती है, यानी कि ये जो केस है अभी थोड़ा लटकने वाला है। बाकी कुछ श्योर नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये अब ऐसे पे ही डिपेंड करता है और गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। तो बाकी इसमें लास्ट में ये लाइन कही गई है कि list these petition in the last week of November 2022, ये भी ऑर्डर हुए थे। तो ये आपको पता है कि ये उनतीस तारीख को फिर से लगा है। अब उनतीस तारीख को क्या कुछ इसमें होता है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन ज़्यादा नहीं है उनतीस तारीख से, क्योंकि अब सरकार भी इसके और ज़्यादा ध्यान नहीं देगी, जो रनिंग में है वो कुछ ज़्यादा नहीं कर पाएगी और अगली सरकार जब आएगी उसके बाद ही इसमें कुछ हो सकता है। अब बाकी अगर बात करें जो और एग्ज़ाम एग्ज़ाम्स है जो जे I T के हुए हैं, नौ सौ तीन हो गया, नौ सौ उनतालीस हो गया और नौ सौ पैंसठ भी होना है। तो जैसे जैसे लग रहा है, क्योंकि अगर एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आना होता तो नौ सौ तीन, नौ सौ उनतालीस का आ सकता था, लेकिन ये इससे यही स्पष्ट हो रहा है कि जब तक आठ सौ सत्रह का रिज़ल्ट नहीं आ जाता है तब तक आपका इनका भी रिज़ल्ट नहीं आ पाएगा, ये भी लटक जाएंगे और यहाँ तक कि नौ सौ पैंसठ भी आपको लटकता हुआ दिख सकता है अगर उससे पहले आपका जो आठ सौ सत्रह का जो रिज़ल्ट है वो नहीं आता है तो।
फिलहाल ये उम्मीद जताई जा सकती है कि दो तीन महीने के अंदर आपका जो केस है ये सॉल्व हो सकता है, इससे पहले मुश्किल है थोड़ा सा। यानी कि जो आपकी अब ज्वाइनिंग है वो अब 2023 में ही पॉसिबल है, 2022 में ये पॉसिबल नहीं है। और इससे सभी इफेक्ट होगी। आपका पत, आपको पता है कि जब तक 817 का रिजल्ट नहीं आता है तो इससे जो ये छोटे-छोटे जो पोस्ट कोड है 903 हो गया, नौ सौ उनतालीस हो गया, 965 भी इससे काफ़ी इफेक्ट करेगा। अगर 817 पहले सॉल्व हो जाता है और उसके बाद ये रिजल्ट आते हैं तो ये एक तरह से सही भी रहेगा, क्योंकि 817 में बहुत ज़्यादा की सिलेक्शन हो जाएगी और मौका सबको मिलता रहेगा इस तरह से। क्योंकि अगर 817 सॉल्व नहीं होता है तो आपको देख सकते हैं कि मैक्सिमम कैंडिडेट ऐसे हैं जो इन सभी पोस्ट कोड में होंगे। तो अगर 817 सॉल्व हो जाता है पहले तो बहुत सारे जो कैंडिडेट है वो वहाँ पे एडजस्ट हो जाएंगे और आगे अगले बच्चों को भी उसमें मौका मिल जाएगा। बाकी यही उम्मीद और यही हम चाहेंगे कि ये जल्दी से जल्दी केस सॉल्व हो जाए और ताकि बहुत से बच्चों को रोज़गार मिल सके। बाकी जैसे ही कोई अगली अपडेट आती है तो वो हम आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाए ताकि आपको हर अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।